Good morning guys, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यदि आप I S R form fill कर रहे हैं I S R one और आपके पास demat account नहीं है, यानी demat account नंबर नहीं है, तो आप किस प्रकार से उस फॉर्म को फिल करेंगे। तो इस वीडियो में बने रहे एंड तक। हम आपके ऐसे सभी रिलेटेड टॉपिक्स पे डिस्कस करेंगे जिसमें आपके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो उसके अलावा अल्टरनेटिव आप क्या लगा सकते हैं या वो लगाना मैंडेटरी है या नहीं। तो वीडियो के साथ एंड तक जरूर बने रहिए। आइए हम I S R one form open कर लेते हैं। यहाँ पे हमने I S R one open कर लिया है। देखिए इसमें फर्स्ट आपसे जो पूछा जा रहा है डेट, तो आप डेट यहाँ पे फिल कर देंगे सिंपली। उसके अलावा पैन नंबर, पैन कार्ड आपसे मांगा जा रहा है, तो आपको पैन कार्ड देना मैंडेटरी है। पैन कार्ड के अल्टरनेटिव में कोई डॉक्यूमेंट नहीं होता है, तो पैन कार्ड आपका मैंडेटरी है। यदि पैन कार्ड नहीं है तो उसे बनवाएं, फिर आप प्रोसेस के लिए अप्लाई करें। तो पैन कार्ड आप अप्लाई कर दीजिएगा, और है तो आप सीधा उसकी फ़ोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड लगा दीजिएगा। इसके अलावा पोस्टल एड्रेस, यानी आपका जो आधार कार्ड पे एड्रेस है वो आपका मैंडेटरी होता है और वही एड्रेस आपका मान्य होता है। अगर उस पर भी एड्रेस आपका चेंज है या कोई और इशू है तो उसके लिए आप एड्रेस प्रूफ अल्टरनेटिव लगाएंगे और उसको रिक्वेस्ट लेटर में हाईलाइट करके मेंशन करेंगे। इसके अलावा बैंक डिटेल के लिए कैंसिल चेक आपको देना होता है और सिग्नेचर आपको करने होते हैं अपने सभी फॉर्म्स पे, और साथ में I S R two form fill करना होता है। ईमेल एड्रेस वो जो आपका वर्किंग हो और आपके पास हो, और मोबाइल नंबर भी वर्किंग होता है। इसके अलावा एक सेक्शन आ जाता है demat account डिटेल। अगर आपके पास demat account डिटेल अवेलेबल है तो आप इसे फिल करेंगे, ये मैंडेटरी पार्ट नहीं होता है, और यदि नहीं है तो आप इसको छोड़ देंगे। इसके अलावा आ जाता है name of the security company, तो ये सारा फॉर्म आ जाता है यहाँ से फॉर्म फिल करने के लिए। तो फॉर्म में जैसा आपको बताया है हमेशा, यहाँ पे कंपनी का नाम आएगा, फोलियो का नाम आएगा, यहाँ पे शेयर होल्डर्स का, यहाँ कौन से नंबर ऑफ शेयर्स और फेस वैल्यू आ जाएगी, और यहाँ पे डिस्टिंक्टिव नंबर आ जाएंगे। तो ये फॉर्म इजी है, आप इसे फिल कर लेंगे। यहाँ पे पैन नंबर आपको फिल करना है अपने जो भी आपका क्लेमेंट है, यानी जो भी होल्डर है उसका। इसके अलावा आपका पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, यदि नहीं है तो उसे लिंक कर लीजिएगा, दो मिनट में ऑनलाइन हो जाता है। यदि आपको नहीं पता कैसे लिंक करना है तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं इसके ऊपर एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा कि कैसे इसको लिंक किया जाता है। तो आप इस पर यस पर टिक कर देंगे। इसके अलावा demat account नंबर अगर आपके पास अवेलेबल है तो फिल करेंगे और अपना सी एम एल यानी क्लाइंट मास्टर लिस्ट साथ में अटैच करेंगे, और यदि नहीं है तो आप इसे ब्लैंक छोड़ देंगे और रिक्वेस्ट लेटर में मेंशन कर देंगे कि अभी आपने नहीं ओपन किया है अपना demat account.
बैंक डिटेल आपकी आई, इसके अलावा स्पेसिमेन सिग्नेचर आ जाएगा, nomination S S thirteen form आ जाएगा। तो उम्मीद है इससे जुड़े आपके सभी सवाल क्लियर हो गए होंगे, डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। फिर भी आपका कोई सुझाव या सवाल है तो हमें ज़रूर कमेंट कीजिएगा और इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं हम एक और नई वीडियो में एक और नए किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक या कमेंट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।